तो दोस्तो आईपियल 2023 से ठीक पहले चैनेई सुपर कींज की टीम में सामिल होगा ये खतरना खिलाडी CSK की टीम के लिए आई बड़ी खुश कबरी सामने तो क्या एक खबर की पूरी जानकारी कौन सा खिलाडी होगा चैनेई की टीम में सामिल क्या खुश कभी चैनेई की टीम के फैंस के लिए आईए बताएंगे आपको इस वीडियो में लेकिन इस से पहले अगर आप भी MS Tony के बहुत बड़े फैन हैं और चाहते हो चैनेई की टीम IPL 2023 का खिताब जीते तो आप इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सस्क्राइब कर लीजिएगा और साथ ही किर्केट की हर कबर सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा दोस्तों IPL 2023 के लिए चैनेई सुपर किन्स की टीम ने अपनी तैयारिया शुरू कर दिये चाहिए इस बार IPL 2023 का अगाज 31 मार्स से होगा IPL 2023 के पहले ही मेच में चैनेई सुपर किन्स की टीम और गुजराद टानिटर्स की टीम आमने सामने होने वाली है यह मुकाबला नरेंदर मोधी इस्टेडियव एमदबाद में खेला जाएगा वही इस समय चैननी सुपर केंज की पूरी टीम चैननी में है जा चैननी सुपर केंज की टीम का प्रेक्टिस केम चल रहा है आपको बता दे पिछले सीजन में चैननी की टीम का परदसन काफी खराब रहा था लेकिन अब Chinese Super Kings की टीम पिछले सिजन को भुला कर एक नई शुरुआत करना चाहेगी भही IPL 2023 से पहले Chinese Super Kings की टीम के लिए खुशी की खबर सामने आ रही है आपको बता दे अब Chinese Super Kings की टीम के ओपनर बले बाज डेवन कॉनवेग चैननी की टीम के लिए सभी मुकाबलों में उपलब रहने वाले हैं चाहाँ न्यूजिलेंड किर्केट बोट ने गोशिद कर दिया है कि IPL 2023 के लिए न्यूजिलेंड की टीम के सभी खिलाडी उपलब रहेंगे पहले स्रिलेंड का और न्यूजिलेंड की टीम के 23 T20 और तीन वंडे मैचो की सिरीज के लिए सस्पेंस था तो ऐसे में न्यूजिलेंड की टीम के सभी खिलाडियों को लेकर न्यूजिलेंड के किर्केट बोट ने IPL 2023 के लिए खेलने की इजज़त देद दिये तो अब ऐसे में न्यूजिलेंड की टीम के ओपनर बलेबाज डेवन कौन वे चैनने की टीम के लिए हर मुकाबल में खेलते ने जर आएंगे जो की चैनने की टीम के फैंस के लिए एक बहुत बड़ी खुसकब रिये तो आपको क्या लगता है IPL 2023 में चैनने की टीम सामदार वापसी करते हुए IPL 2023 का किताब जीत पाएगी या नहीं आप इसकी राए कमेंट बोक्स में जरूर दीजिएगा